जुलाई माह में धनु राशि वालों को किस तरीके से प्लान करना है, इसके विषय में जानते हैं। धनु राशि वालों के लिए समय है कुछ यात्रा करने का। अगर बहुत दिनों से कुछ प्लान चल रहा है कि कुछ यात्रा करनी है तो ये समय, ये पूरे महीने में आप प्लान कर लीजिए। अगर बहुत साल हो गए हैं किसी धार्मिक स्थल नहीं गए तो वहां जा सकते हैं, किसी देवी स्थल जा सकते हैं, और वो देवी स्थल ऊंचाइयों पर हो जहां आपको चढ़ाई चढ़नी पड़े, क्योंकि तपस्या, ये जो धार्मिक यात्रा है इसमें थोड़ी तपस्या भी है, तो प्लेन जगह में वो मंदिर ना हो, वो चढ़ाई पे हो, ऐसी जगह जा सकते हैं। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि इस माह कोशिश करिए कि अनावश्यक रूप से आपको उधार देना ना पड़े, और उधार जिसको भी दीजिए एक बार चेक कर लीजिए कि उसका इंटेंशन क्या है, वो वापस कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, अन्यथा आपका धन फंस जाएगा और आप खुद ही अभाव में आ जाएंगे। ये चीज़ें ठीक करते हुए साथ में आपको अपने खर्च पर भी ध्यान देना होगा। ऑनलाइन मार्केटिंग में जिस तरीके से ऐड आते हैं वो आपका पीछा करते रहते हैं, उनके फसावट में नहीं आना है, उनके लोभ में नहीं आना है, क्योंकि धन इस समय सेव करना है। इसके अलावा आपको ईगो पे थोड़ा ध्यान देना है कि कुछ ईगो आ सकता है, तो आप बिल्कुल कूल रहिए, किसी से स्वाभिमान टकराने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, क्योंकि शनि देव आपके पूरे समाज में, कर्म में, सब जगह देख रहे हैं कि क्या आपको ईगो आ सकता है। वो इस तरीके के सरकमस्टांसेस पैदा करेंगे कि आपको ईगो आ जाए, लेकिन आपको बहुत धैर्य के साथ कूल होते हुए काम करना है। वहीं दूसरी ओर अपने पेट का ध्यान रखिए, पेट में इन्फेक्शन हो जाए, पाचन तंत्र गड़बड़ा सकता है, तो अब पूरे जुलाई में खाने पीने में घर का भोजन खाइए, सादा खाइए, कहीं बाहर जा रहे हो तो घर से ही ले जाइए, क्योंकि स्वास्थ्य में ध्यान देने की बहुत आवश्यकता है। इसके अलावा आपको ऑफिस में जब चलते हैं तो रिसर्च आती है, रिसर्च के साथ साथ कुछ बाहरी क्लाइंट हो या आपका ऑफिस बाहर हो, कुछ बाहरी लोगों के साथ कुछ मिलकर आपको काम करना पड़ सकता है, किसी प्रोजेक्ट में लगना पड़ सकता है। इसी के साथ आगे देखते हैं कि कौन सी ऐसी डेट्स हैं जिसमें आपको एक्टिव रहना है। वो एक्टिव रहने वाली डेट्स हैं जुलाई की चार, पाँच, तेरह, चौदह, बाईस, तेईस, चौबीस।
इस समय आपको बहुत एक्टिव रहिए, खूब काम करिए। वहीं डेट अलर्ट्स में आते हैं कि जहां पे आपको ध्यान रखना है, किसी रिस्क जोन में नहीं जाना है। वो डेट्स हैं जुलाई की एक, चार, पाँच, तेरह, चौदह, सत्ताईस, अट्ठाईस। तो दर्शकों, आपको पूरा महीना इस तरीके से प्लान करना है। गणेश जी की कृपा आप पर बनी रहे, आप खूब उन्नति करें, यही मेरी मनोकामना है।